3 2 1 0 आज दे इस वीडियो दिवेच तोटा सारे हंदा वेलकम करदा हैं बिटे और आज दे इस वीडियो दिवेच अपां अगले अलफाबेट ड्रा करने सिखाँगे पिछली वीडियो देवेच आपड़ डी तक ड्रा करने से कैसी आज तुसी यह देख रहे हूं कि ई अल्फाबेट जड़ा है वो किस तरह ड्रा की ता जब देख रहे हूं जब तुसी देख रहे हूं दूसरे पिछल बलाके इस तरह जड़ी ई है वो त्यार होगी उस तो बाद होना पाँ एफ ड्रा करांगे एफ जड़ा है वो बिलकुल ई दी तरह ही ड्रा कीता जांदा है क्योंकि तुसी जान देख अगेन वो आपा तिन लाइना वो दिया ने एफ दे विच सिर्फ दो निच्चे वाली जड़ी ई दी लाइना हो नहीं आएगी ता इस तरह जड़ा है वो एफ अल्फाबेट ड्रा हनदा है और आपा नेक्स्ट जी अल्फाबेट ड्रा करांगे चारो को नहीं जड़ेने वो गोल कर लांगे और राइट साइड तो उपर लो तीसरा जड़ा है उननों भी उपर नों गोल करांगे क्योंकि तुसी जी जान दे हो किस तरह पहन दिये आँ देख रहे हो तुसी उन जी दी शेप किस तरह राखिकती जानी है ये थोड़ी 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 जी दी शेप जड़ी और नजर भी आ गई होएगी ये जी दी शेप बनकी उन बाकी जो आउटलाइनिंग है उननों थोड़ा जा आप डार कर देआंगे ता जी दी जड़ी शेप है और नजर आन लग जाएगी A, G त्यार होगी उस बाद नेक्स्ट अल्फबेट है H H दाता बिलकुल सिद्धा ही है बॉक्सिस तो नो नजर आ रहे है बिलकुल सिद्धे सिद्धे हों है अपा ड्रा कर लेने है बिलकुल सेंटर वाला जड़ा वालेटर उनों यह स्थरा जोड़ देना अपस देविच और यह एचिजिदी शेप थोनों साफ साफ नजरान लग भी है नेक्स्ट जिड आल्फबेट है I यह देख रहे हो कि किस तरह I जड़ी आपर ड्रा कर रहे है सेंटर देते इन बॉक्सेज जड़े ने उना नो आउटलाइनिंग देके उस तो उपर तो और निचे वाली नो लाइन नो क्लियर करके यह जड़ी I दी शेप है ओ भी तियार हो गई है अगर तुसी त्यार नल देख रहे हो ता बिल्कुल तो अनो कोई भी मुश्कल नहीं आएगी इस चीज नो ड्रा करन दे विच बिल्कुल जमें I ड्रा किता है उमें हम जे जड़ा है ओ ड्रा करांगे I सेंटर दे विच अपा ड्रा किती है जे जड़ी है ओ राइट साइड वाले बाक्सी दे विच ला जांगे नीचे वाले कोने जड़ेने ओ गोल कर दे आंगे उपर वाला जम्याप आई दा कॉलम पहले उपर लेते हैं ड्रा की तेसी उससे तरह और जे शेप जड़ी है लग बगत वनों नजर आवी होएगी नेक्स्ट जड़ा है उँ है के के नों थोड़ा त्यानल तुसी देखना की किस तरह की जड़ी है और ड्रा होएगी उपर वाला कोनने वाला जड़ा फाइंट है और लेफ्ट साइड निच्छे वाला कोनने वाला किस तरह लाईना मला लेनियाने आपर सिर्फ थोड़ा त्याहनल देखन दी जरूरत है और बड़ा इजली तो नों ये समझ आ जाएगा कोई बहुत ज्यादा है निज़ कोई मुश्कल ऐसी चीज नहीं है जिरी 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 बहुत ज्यादा दिमाग लगाना पवे बड़ा असान है अगर तुसी थोड़ा त्याहन नाल जड़ी नज़र है और इना अलफाबेट्स ते जिरी जदो में ड्रा कर रहे हैं पॉइंट्स स्केल यानि किते रख्या जा रहे हैं और पैंसल नाल किस तरह उस पॉइंट तों किस दूसरे पॉइंट वाल लेके जा रहे हैं सिर्फ एन नाहीं तुसी त्याहन नाल देखना है तो बड़ी असानी नाल जड़ेने ए जदो बॉक्सिज आप अपहलें ड्रा कर लांगे तो बड़े असानी नाल इस सारे इस सारे अलफाबेट्स A, B, C, D और Z तक अपढ़ रा कर सकते हैं एक A उस तो बाद हम नेक्स्ट अलफाबेट्स एल बिलको लेफ्ट साइड वाले निच्छे वाले और लेफ्ट साइड वाले सारे एक एक अपह बनाए सी होना नो आउट्लाइनिंग दे दे नहीं है ता L शेप जड़ा है वो त्यार हो जाएगा L तो बाद M M अलफाबेट्स जदो तुसी ड्रा करोगे ता एक चीज दा त्यान रखना है कि M जड़ा है वो तिन बाए पांज बॉक्स दिवच त्यार ना होके चार बाए पांज बॉक्स दिवच त्यार होएगा यानि राइट साइड नो जद आपक बॉक्स दिगंती करांगे ता ओ चार और निचे नो करांगे ता पांज ता देख लो किस तरह पॉइंट मला रहे हम है है बड़ा ही असान सिर्फ थोड़ा त्यामराल देखोगे ता बड़ा क्लियरली समझ आ जाएगा आएमधी शेप क्लियर हो गई है बाकी अपा आउटलाइन थोड़ी डा डार्क करके उसनों शेप जड़ियों दे देंगे इस सारे ही अलफा बेटरे ड्रा करने बड़े जरूरी ने और मईयर मेंट दा इन अच बड़ा खास त्यान रखना है बाक्सेज ड्रा कर लगए आएम शेप जड़ियों रेड़ी हो गई थैंक यू वेरी मच